दोस्तों ये जो आप वीडियो देख रहे हैं ये शूट हो रहा है आपका सैमसंग का जो F23 है जो कि 5G है, इसी फ़ोन के फ्रंट कैमरे से वीडियो शूट हो रहा है जिसमें आपको 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। तो जो क्वालिटी है आप देख सकते हैं, इसके फ्रंट कैमरा से ही ये वीडियो शूट हो रहा है। और इस फोन का जो अनबॉक्सिंग है, जो रिव्यू है, इसका वीडियो हम अपलोड कर दिए हैं, तो उस वीडियो को भी आप चाहें तो देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे सैमसंग का जो F23 5G है इसके बारे में। और दोस्तों काफ़ी लोग यहाँ पे कमेंट कर रहे हैं कि जो F23 5G है और जो M33 है जो कि अमेजन पर देखने को मिलता है वो भी एक 5G फ़ोन है, दोनों में से किसको लेना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी लोग का यहाँ पे सवाल आ रहा है। जो M33 है ये आपको अमेजन पर मिलेगा। फिलहाल जो इसका बेस वेरिएंट है जिसमें आपको छः जी बी का रैम मिलता है, एक सौ अट्ठाईस जी बी का स्टोरेज मिलता है, ये आपको ऑफर में मिलेगा आपको बारह हज़ार पाँच सौ में। जी हाँ, अगर आपके पास में एस बी आई का क्रेडिट कार्ड है तो ये फ़ोन आपको बारह हज़ार पाँच सौ में मिल सकता है। वहीं जो सैमसंग का F23 है ये दोस्तों आपको Flipkart पर देखने को मिलेगा। इसका जो बेस ब्रांड है जिसमें आपको चार जीबी का रैम मिलता है, एक सौ अट्ठाईस जीबी का स्टोरेज मिलता है, इसका प्राइस आपको देखने को मिलेगा ग्यारह हज़ार रुपये। जो इसका छः जीबी और एक सौ अट्ठाईस जीबी है वो मिलेगा आपको बारह हज़ार रुपये में। तो दोनों फोन का जो प्राइस है लगभग आपको सेम देखने को मिल रहा है, थोड़ा सा अंतर जरूर है। लेकिन दोस्तों हम बात करते हैं कि इन दोनों में से कौन सा फोन आपको लेना चाहिए और कौन सा फोन आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो थोड़ा सा छोटा वीडियो होगा, ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, शॉर्ट बेस में हम कंपेरिजन करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा कि इन दोनों में से कौन सा फोन आपको खरीदना चाहिए। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन के बारे में। तो दोनों फोन का जो बिल्ड क्वालिटी है दोस्तों सेम देखने को मिलेगा। दोनों के रियर में आपको पॉलीकार्बोनेट की बॉडी दी गई है, दोनों में से किसी में आपको रियर साइड में ग्लास देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अच्छी बात यह है कि दोनों फोन का जो पीछे का डिजाइन है आपको देखने में काफी अच्छा लगेगा। खासकर जो F23 है इसका डिजाइन मुझे ज़्यादा बेटर लगता है। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं जो F23 है इसका डिजाइन आपको थोड़ा सा बेटर जरूर लगेगा। बाकी इन दोनों फोन के साइड में ही फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलेगा। सामने की तरफ बात करें तो दोनों में आपको वाटर ड्रॉप का नॉच देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, आपको दोनों में से किसी में पंच होल का नॉच देखने को नहीं मिलेगा। तो थोड़ा सा कह सकते हैं कि जिस प्राइस में मिल रहा है आज के टाइम उस प्राइस में बहुत सारे फ़ोन में आपको पंच होल का नॉच देखने को मिलता है, लेकिन इसमें नहीं मिलेगा। तो बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन में कह सकते हैं कि दोनों ही फ़ोन यहाँ पे डिसेंट रहेंगे। अगर डिस्प्ले की बात करें तो दोनों में आपको 6.6 इंच की एक बड़ी डिस्प्ले देखने को मिलती है। दोनों में ही आपको TFT का पैनल दिया गया है और दोनों में आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलेगा। दोनों में आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन दिया गया है। TFT डिस्प्ले की बात करें तो काफी लोग यहाँ पे TFT डिस्प्ले सुनकर भड़क जा रहे हैं कि इसमें TFT है, अच्छा क्वालिटी का नहीं होगा। बाकी अगर आप ध्यान में नहीं रखेंगे कि इसमें आपको TFT डिस्प्ले मिला है तो आपको कोई अंतर समझ में नहीं आएगा। जी हाँ, जो TFT है वो भी आपको काफ़ी अच्छा क्वालिटी देखने को मिलेगा, बट एमोलेड और IPS की तरह इसमें नहीं मिलेगा, थोड़ा सा आपको अंतर जरूर लगेगा। बाकी अगर कैमरा की बात करें तो दोनों में आपको रियर साइड में जो रियर साइड का मेन कैमरा है दोनों में आपको 50 मेगापिक्सल का मिलेगा। लेकिन जो यहाँ पे M33 है इसमें आपको क्वाड कैमरा का सेटअप दिया गया है, जो दूसरा रहेगा आपको 5 मेगापिक्सल का रहेगा और दो दो मेगापिक्सल के दो कैमरा और रहेंगे। जो F23 है इसमें आपको ट्रिपल कैमरा का सेटअप मिलेगा, 8 मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड लेंस दिया गया है और इसमें आपको 2 मेगापिक्सल का एक और सेंसर दिया गया है। दोनों में आपको 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। तो कैमरा की बात करें तो दोनों में आपको सेम कैमरा का सेटअप मिल रहा है। और दोस्तों जो कैमरा क्वालिटी की बात करते हैं तो आप जो वीडियो देख रहे हैं मैं पहले ही बता दिया हूँ कि F23 के 5G के फ्रंट कैमरा से वीडियो शूट हो रहा है, तो वीडियो क्वालिटी आप देख सकते हैं जो कि इंडोर में है और लाइट काफी अच्छा खासा यहाँ पे दिया गया है। तो जैसा क्वालिटी इसके बैक कैमरा से और सेल्फी कैमरा से देखने को मिलेगा सेम आपको M33 में भी देखने को मिलेगा। कोई खास इन दोनों को कैमरा में आपको अंतर देखने को नहीं मिलेगा। कैमरा क्वालिटी की बात करें तो जो F23 है इसके रियर कैमरा से और सेल्फी कैमरा से लो लाइट में उतने अच्छे पिक्चर नहीं आते हैं।
हाँ, जो आउटडोर में है जहाँ पे लाइट अधिक है वहाँ पे जो सेल्फी कैमरा है वो भी आपको काफ़ी अच्छा फोटो देता है और जो बैक कैमरा है वो भी आपको काफ़ी अच्छा फोटो देता है। दोनों फ़ोन के बैक कैमरा से आप 4K में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, लेकिन सेल्फी में आपको फुल एचडी तक कहीं वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट मिलेगा। तो ओवरऑल इन दोनों फ़ोन का जो कैमरा रहेगा दोस्तों प्राइस के अनुसार से मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा रहेगा। दोनों फ़ोन के जो कैमरा में आपको कोई अंतर देखने को नहीं मिलेगा, जो क्वालिटी रहेगी आपको दोनों फ़ोन में आपको लगभग सेम देखने को मिलेगी, कोई खास बड़ा अंतर नहीं है। प्रोसेसर की बात करें तो एम थर्टी थ्री में आपको एक्सिनोस का ट्वेल्व एटी का चिपसेट दिया गया है, जो कि परफॉर्मेंस वाइज और गेमिंग वाइज ठीक ठाक रहेगा। वहीं बात करते हैं यहाँ पे F twenty three five G में, तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन का सेवन फिफ्टी जी दिया गया है, जो कि ये थोड़ा सा बेटर जरूर रहेगा। दोनों ही फ़ोन परफॉर्मेंस और गेमिंग में काफ़ी सही रहेंगे। अगर आप नॉर्मल और कैजुअल गेमर हैं तो आप ठीक ठाक इसमें गेमिंग कर पाएंगे, लेकिन बेटर गेमिंग के लिए दोनों में से कोई फ़ोन आपके लिए नहीं रहेगा। हाँ, डेली यूज के लिए अगर डेली का कोई भी टास्क कर रहेगा आपका काफ़ी अच्छे से दोनों फ़ोन कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं रहेगा। लेकिन बात करते हैं कि इन दोनों में से बेटर कौन सा रहेगा परफॉर्मेंस में, तो जो स्नैपड्रैगन का सेवन फिफ्टी जी है यानी दोस्तों एफ ट्वेंटी थ्री है, ये लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी बेटर रहेगा, क्योंकि जो एक्सिनोस का प्रोसेसर होता है थोड़ा सा जरूर हीट होते हैं, कुछ दिन बाद जब पुराने होते हैं तो लैग भी करने लगते हैं। तो उस हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पे जो एफ ट्वेंटी थ्री है थोड़ा सा बेटर आपके लिए हो सकता है, ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन जो स्नैपड्रैगन वाले फ़ोन होते हैं थोड़ा सा लॉन्ग टर्म के लिए बेटर होते हैं। बाकी अगर इन दोनों फ़ोन के बैटरी की बात करें तो एफ ट्वेंटी थ्री में आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलेगी, जो एम थर्टी थ्री है इसमें आपको छः हज़ार एम एच की बैटरी मिलेगी। तो जो बैटरी आपको थोड़ी सी बेटर मिलेगी यहाँ पे एम थर्टी थ्री में। बाकी यहाँ दोस्तों दोनों में आपको पच्चीस वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है, लेकिन दोनों में से किसी में आपको बॉक्स में चार्जर देखने को नहीं मिलता है। और बाकी लोग यहाँ पे बहुत सारे कह सकते हैं कि लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो रहे हैं कि सैमसंग का Original चार्जर कहाँ मिलेगा। तो दोस्तों मैं यहाँ पे सैमसंग का जो Original चार्जर है उसका लिंक वहाँ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप चाहें तो वहाँ से जाकर परचेज कर सकते हैं। बिल्कुल ये चार्जर जो रहेगा Original रहेगा, तो इस बात का आप ध्यान जरूर रखिएगा। तो बैटरी में दोनों ही फ़ोन यहाँ पे ठीक रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं रहेगा। लेकिन जो एम थर्टी थ्री है इसका जो बैटरी बैकअप है थोड़ा सा आपको बेटर जरूर मिलेगा। बाकी अगर बात करते हैं दोनों फोन में आपको फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा, दोनों में आपको थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक मिलेगा, दोनों में आपको नॉक्स की सिक्योरिटी मिलेगी, दोनों में आप दो सिम और एक मेमोरी कार्ड साथ में लगा सकते हैं, जो कि यहाँ पे काफ़ी अच्छी बात है। तो ओवरऑल यहाँ पे दोनों ही फोन फीचर के मामले में काफ़ी सही रहेंगे, दोनों फोन में आपको बहुत सारे फीचर देखने को मिल जाएंगे। लेकिन अब मेन बात करते हैं कि इन दोनों में से कौन सा फोन आपको लेना चाहिए। तो मेरे हिसाब से अगर आपको थोड़ी सी बैटरी अगर आपको अधिक चाहिए तो आप आराम से एम थर्टी थ्री ले सकते हैं, जिसका लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, चाहे तो आप वहाँ से जाकर बाय कर सकते हैं। बाकी दोस्तों दोनों फोन में कोई बड़ा अंतर आपको देखने को नहीं मिलेगा, दोनों ही फोन आपको फीचर के मामले में लगभग सेम है, दोनों में से आप चाहें तो कोई भी फोन ले सकते हैं। बाकी आप बताइए दोस्तों कि आपको इन दोनों में से कौन सा फ़ोन अच्छा लगा, कौन सा फ़ोन आप इस सेल में लेने वाले हैं, या दोस्तों कौन सा फ़ोन आप ले चुके हैं, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। कोई भी सवाल हो तो मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई आपको बहुत ही जल्दी दे देता हूं। तो बस इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर अगर आप नए हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।